नमस्कार साथियों, मैं अंबालाल चौधरी स्वागत करता हूं आपके अपने इस प्यारे से चैनल AL classes में। और जैसा कि आपको पता है कि हमने cooperative bank के, के को लेकर लगातार आपको अपडेट दी है और एकदम सटीक जानकारी आपको दी है। दोस्तों आज मैं एक क्लास लेकर आया हूं। कई बच्चे डिमांड कर रहे थे कि सर आपने ऐप तो लॉन्च कर दिया, लेकिन हमें एक आध क्लास Demo तो बताइए कि Demo में है क्या चीज, आप कैसा पढ़ाते हैं कैसा नहीं पढ़ाते हैं। तो देखो एक क्लास मैं आपके लिए लेकर आया हूं Equaility-Inequality की। अगर इससे क्वेश्चन आएगा, वैसे इसमें पक्का आएगा, मैं इसकी ही बात नहीं कर रहा, अगर जहां कहीं इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन आता है तो आप ये मान के चलिए कि कम से कम तीन से पांच नंबर का हंड्रेड परसेंट आएगा। और ये समझिए कि cooperative bank में तो इसका आएगा ही आएगा, तो पांच नंबर आपके पक्के हैं। आपने अगर ये क्लास देख ली तो इसके बाद पांच नंबर आपके कहीं नहीं जाने हैं, ठीक है। और कोर्स से रिलेटेड भी कुछ डाउट्स थे बच्चों के, तो वो भी मैं आपको क्लियर कर देता हूं। देखो हमने जो कोर्स लॉन्च किया था वो पच्चीस अक्टूबर तक, पच्चीस अक्टूबर तक इसकी जो फीस थी वो नाइन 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 रखी थी। हो सकता है मैं आपको पिछले वीडियो में कुछ कमियां रह गई हो तो नहीं बता पाया हूं। देखो नाइन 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 में आपको मिलेगा क्या, आपको मैथ्स की क्लास मिलेगी, आपको रीजनिंग की क्लास मिलेगी, आपको इंग्लिश की क्लास मिलेगी, अकाउंटेंसी की क्लास मिलेगी, इसके अलावा आपको राजस्थान जीके की क्लास मिलेगी, आपको कंप्यूटर की क्लास मिलेगी और आपको कोऑपरेटिव एक्ट मिलेगा, ठीक है। ये कुछ भी आपको अलग से परचेज करने की जरूरत नहीं है, आपको संपूर्ण कोर्स मिल रहा है, इसमें कंप्लीट कोर्स मिल रहा है और सबका वीडियो, रिकॉर्डेड वीडियो जो है वो आपको अवेलेबल होंगे। कुछ बच्चे ने कमेंट किया था सर लाइव का क्या सीन रहेगा, तो देखो मैं आपको बता देता हूं लाइव क्लासेस, क्योंकि मैं खुद भी गवर्नमेंट जॉब में हूं, मैं खुद बैंक में हूं और जो साथीगण है वो ज्यादातर सर्विस वाले हैं। जैसे निकुंज सर जो कोऑपरेटिव एक्ट पढ़ाएंगे आपको और जो राजस्थान का करंट अफेयर्स पढ़ाएंगे वो ऐसा ही सिलेक्टेड है। इसके अलावा और मेरी जो सर्चिंग चल रही है मैथ रीजनिंग जैसे मैं आपको खुद करवाऊंगा, अकाउंटेंसी, इंग्लिश, इनकी अभी क्लास ऐप पर नहीं आई है, तो जिन बच्चों ने खरीद लिया है वो एक परसेंट भी चिंता मत करना, क्योंकि अच्छे टीचर को मैं तलाश रहा हूं और अभी चल रहे हैं नवरात्रा, तो टीचर्स को जनरली टाइम मिल नहीं रहा क्योंकि ये पूजा पाठ वगैरह का थोड़ा सा चल रहा है, कल है दशहरा, तो एक दो दिन की व्यस्तता है। अच्छा टीचर की रिक्वायरमेंट में हूं, दो तीन लोगों के मैं संपर्क में हूं प्रत्येक सब्जेक्ट के, जिनसे भी मेरा फाइनल होता है उसके बाद मैं आपको इसको क्लासेस जो है वो कंटिन्यू लगानी चालू कर दूंगा। क्लासेस के बाद में ये होगा कि आपको तीन चार तीन चार क्लासेस डेली की मिलनी चालू हो जाएगी, जैसे ही छुट्टियां रहती है तीन चार क्लासेस आपको मिलेगी, तो इसलिए आप बिल्कुल चिंता मत करना। देखो लाने को किसी भी टीचर को लाके और हम यहां खड़ा कर सकते हैं, एक आध एकेडमी जो बहुत अच्छी एकेडमी है उनके द्वारा भी मेरे पास फोन आया कि सर आप अपना कोर्स रहने दीजिए, आप जो है वो हमारे साथ जुड़ जाइए। मुझे बहुत अच्छा भी लगा कि चलो वो इतने बड़े आदमी भी जो है वो मेरे वीडियोस को देख रहे हैं, लेकिन मेरी ये कोशिश है कि मैं अपने दम पर आपके लिए कुछ अच्छा कर सकूं। तो थोड़ा सा अगर आप सब्र रखेंगे, देखो इसका एग्जाम जो है वो जनवरी एंड तक आप मान के चलिए, और ये मेरा वादा है कि आपका कोर्स का एक चैप्टर भी अधूरा नहीं रहेगा, इस बात की आप तय मानिए, गारंटीड मानिए आप। अगर मेरे से कोई टास्क पूरा नहीं होगा तो मैं आपको पूरे पैसे वापस कर दूंगा, आप इस चीज की कतई चिंता मत करना, बिल्कुल भी एक परसेंट भी। लेकिन मैं किसी फर्जी टीचर को आपके सामने लाकर खड़ा नहीं करूंगा, तो आप बिल्कुल चिंता मत करना। जनवरी एंड तक ये एग्जाम होगा, मैं एग्जाम के काफी दिन पहले इस इसको जो है वो खत्म करवा दूंगा, तो आप बिल्कुल घबराना मत। 999 ये ऑफर मैंने आपको बताया 25 अक्टूबर तक है, 25 अक्टूबर के बाद ये ऑफर नहीं रहेगा, उसके बाद आपको ये चौदह सौ निन्यानवे में मिलेगा। नौ सौ निन्यानवे में आपको एक चीज मैं और बता दूं कि 10 टेस्ट जो है वो हमारे फ्री होंगे, ठीक है। अच्छा, कुछ बच्चों का ये भी क्वेरीज थी कि सर अगर हम चाहते हैं केवल अकाउंटेंसी, या कुछ का ये है कि साहब हम केवल कोऑपरेटिव एक्ट पढ़ना चाहते हैं, कोऑपरेटिव एक्ट पढ़ना चाहते हैं, तो देखो आप अलग से भी कोर्स परचेज कर पाएंगे, लेकिन वो काम होगा जब कोऑपरेटिव एक्ट की ऑलमोस्ट 50% क्लासेज आपकी कंप्लीट हो जाएगी, उसके बाद जो है वो कोऑपरेटिव एक्ट का जो कोर्स है वो आपको लॉन्च किया जाएगा। ऐसा ही सीन अकाउंटेंसी में रहेगा, कंप्यूटर में भी यही रहेगा, जिसको जो पार्ट परचेज करना है वो अलग से उसको परचेज कर लेवे, ठीक है। लेकिन फिलहाल जो ऑफर है वो आपके पास बहुत बढ़िया है 999 में और 10 टेस्ट फ्री। इन फ्यूचर मेरी कोशिश है कि इसके लिए एक टेस्ट सीरीज भी लाई जाएगी, उसके अलग से चार्जेज होंगे, अभी इसमें नहीं है। अभी तो सिर्फ आपको जो दिया जा रहा है वो ये है 25 अक्टूबर तक, तो आप डिले मत करना और किसी तरीके के किसी भी संदेहास्पद स्थिति में मत रहना, ये आप तय मान के चलिएगा, ठीक है। मेरे कॉन्टेक्ट नंबर जो है नाइन एट एट सेवन बीस बानवे बयालीस, इन पर आप कॉन्टेक्ट कर लेना। अगर आपकी कोई भी क्वेरी हो तो आप इस पर बता देना, मैं आपसे बात कर लूंगा डायरेक्ट, ठीक है। मैं खुद बात कर लूंगा आपसे। आप अगर इस पे कॉल करो, अगर कोई दूसरा भी उठावे तो उससे मेरे लिए कह देना कि सर से बात करा दो, मैं आपसे बात कर लूंगा अगर आपकी कोई भी डाउट है तो, ठीक है। जिन्होंने कोर्स परचेज कर लिया है उनके लिए भी है, नहीं किया है उनके लिए भी है। वैसे तो मेरी कोशिश रहती है कि आपके जो यूट्यूब के कमेंट है उन पर मैं लगातार जवाब देता हूं, अब ऐप पर भी जो कमेंट आते हैं उन पर भी लगातार जवाब देता हूं, लेकिन थोड़ी सी एक व्यस्तता है, मैं टीचर्स के शेड्यूल में लगा हुआ हूं, इसी चक्कर में मैं मेरी खुद की तो खैर क्लासेज आ ही रही है, लेकिन फिर भी आप लोग जो है थोड़ा सा पेशेंस रखिएगा, थोड़ा सा बस मामूली सा, ठीक है। तो ये जो डाउट्स थे वो आपके इस पर आप क्लियर हो जाएंगे। और अब जो है वो आप लोग क्लास देखिए, एंजॉय कीजिए। क्लास कैसी लगी मुझे बताइएगा जरूर, कोई कमी पूर्ति रही होगी तो मिल बांट कर दूर कर लेंगे, थोड़ी बहुत आप कर लेना, थोड़ी बहुत मैं कर लूंगा, ठीक है। Thank you so much. Equality inequality का मतलब समानता और असमानता। अब ये समानता और असमानता क्या है?
ये आपने क्वेश्चंस देखे होंगे इसके, जैसे ये ये वाला जो दिख रहा है, ये जो क्वेश्चंस हैं, इस टाइप के जो क्वेश्चंस आते हैं, ये Eaquility-Inequality के हैं। लेकिन इससे पहले हम लोग इसका बेसिक जानेंगे कि इसका बेसिक क्या क्या है। तो देखो, इसमें मूलतया एक चीज जैसे मैंने आपको दी, ए ये एक ये दे दी, ये दे दिया, एक ऐसा चिन्ह लगा दिया मैंने और एक ऐसा चिन्ह लगा दिया। ये पांच चिन्ह आपको दिखेंगे, इसके अलावा इसमें छठा चिन्ह कोई नहीं दिखेगा आपको। अब इससे मतलब क्या है, आप हमेशा ध्यान रखें कि जो खुला मुंह होता है जिसकी तरफ होता है वो होता है बड़ा, और जिसकी तरफ छोटा मुंह होता है वो होता है छोटा। ठीक है, तो ये बात आप हमेशा ध्यान रखें। अब इसका मतलब क्या है और क्या क्या नहीं है वो सब चीजें हम लोग जानते हैं। बिल्कुल बेसिक से, बिल्कुल इजी शुरुआत कर रहे हैं हम लोग। इसका मतलब क्या क्या हो सकता है? इसका मतलब है ए बड़ा है बी से, बड़ा है इसका मतलब ग्रेटर देन, इंग्लिश में बोलते हैं ग्रेटर देन। हम आगे से इसको यही बोलेंगे A is greater than B, A बड़ा है किससे, बी से। अच्छा, ये क्या क्या नहीं हो सकता? तो देखो, अगर मैं आपसे ये कहूं कि आपके भाई साहब जो है वो आपसे बड़े हैं, तो एक तो आपने सीधा सीधा निष्कर्ष ये निकाल लिया कि साहब बड़े हैं, लेकिन इससे और दो चीजें निकलती हैं। वो क्या क्या कि एक तो साहब ये इससे छोटा नहीं है, छोटा नहीं है, और एक ये कह सकते हैं कि ये इसके बराबर नहीं है। बात समझे आप? आपको ये बातें आना जरूरी है कि भाई A is greater than B, इसका मतलब ए बी से बड़ा है, बड़ा तो है लेकिन क्या क्या नहीं हो सकता, एक तो ये इससे छोटा नहीं होगा और एक इसके बराबर नहीं होगा। पहली चीज ये। दूसरी बात, ये जो बड़ा मुंह है इस बार बी की तरफ है, तो इसका मतलब ए जो है वो लेस देन है, A is less than B, less than बोले तो छोटा, यानी कि ए जो है वो छोटा है बी से। हम इसको बोलेंगे कैसे? हम इसको बोलेंगे A is less than B, A is greater than B. Greater यानी बड़ा, लेस देन यानी छोटा। ठीक है। अच्छा, अब अगर कोई चीज किसी से छोटी है तो वो क्या क्या नहीं हो सकती भाई? अगर ए बी से छोटा है तो ए जो है वो इससे, इससे बी से बड़ा नहीं हो सकता, बड़ा नहीं हो सकता और बराबर भी नहीं हो सकता। भाई जब ये इससे छोटा ही है तो ना तो बड़ा हो सकता ना बराबर हो सकता। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हैं, बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है ये। इसके बाद ए बराबर बी, ए बराबर बी का मतलब है कि A is equal to B, यानी कि ये इसके बराबर है। जब ए बी से बराबर होगा तो क्या क्या नहीं हो सकता मुझे ये बताओ आप। तो आप कहेंगे जी ना तो बड़ा हो सकता ना ही छोटा हो सकता, यानी कि ए जो है वो बी से एक तो बड़ा नहीं हो सकता और एक छोटा नहीं हो सकता। ये कंसेप्ट हमारे लिए जानना बहुत जरूरी था। और ये अभी की क्लास, ये एक क्लास के बाद में कोई सवाल आपका गलत नहीं होगा, ये आप तय मानिए। A is greater than equal to B, इसका मतलब है ग्रेटर देन और इक्वल टू, मतलब ए बी से या तो बड़ा होगा या बराबर होगा। यानी अगर मैं ए और बी का कंपैरिजन करूं इस केस का, तो इसका मतलब जैसे ये पांच है तो बी भी पांच ही होगा। ये ये जो चिन्ह है ना, इस चिन्ह का मतलब है ग्रेटर देन और ये बराबर, इन दोनों को जोड़ के, इन दोनों को प्लस करके इसको ग्रेटर देन इक्वल टू इस तरीके से लिख दिया जाता है। ठीक है, तो ए जो है वो पांच हो सकता है, ए छह भी हो सकता है, यानी कि ए या तो बड़ा होगा या बराबर होगा किसके, बी के। तो ग्रेटर देन और इक्वल टू, यानी या तो बड़ा या बराबर, बड़ा या बराबर। ठीक है, अच्छा अगर कोई चीज आपसे बड़ी है या बराबर है तो इसका मतलब वो क्या नहीं हो सकती, तो आप कहेंगे जी वो इससे छोटी नहीं हो सकती, यानी कि ए जो है वो कभी भी बी से छोटा नहीं हो सकता। ये चीज हमें जाननी है। आगे देखते हैं, A is less than equal to B, इसका मतलब है लेस देन और इक्वल टू, मतलब या तो छोटा या बराबर, यानी कि ए जो है वो या तो बी से छोटा होगा या इसके बराबर होगा। अब एक बात बताओ, अगर कोई चीज छोटी या बराबर है तो इसका मतलब वो क्या नहीं हो सकती, तो वो इससे बड़ी नहीं हो सकती, यानी ए कभी भी बी से बड़ा नहीं हो सकता, या तो इसके बराबर रहेगा या ये इसके छोटा रहेगा। ये बात अगर आपके समझ में आ गई हो तो फिर हम आगे चले। अब देखो, ये तो हमने बेसिक मोटी मोटी चीजें सीख ली। अब इसमें क्वेश्चंस किस तरीके से बनते हैं, तो देखो इसमें दो टाइप की सीरीज बनती है। अगर हम इसकी सीरीज की बात करें तो इसमें दो टाइप की सीरीज है। ये मैंने अपने हिसाब से बांट दिया इसको। एक तो मैंने बांट दिया स्टैंडर्ड सीरीज, एक मैंने बांट दिया इसको, दूसरा मैंने नॉन स्टैंडर्ड बोल दिया इसको। अब आप ये समझना है कि साहब ये स्टैंडर्ड और नॉन स्टैंडर्ड है क्या, ये हो सकता है आपको किसी बुक में नहीं मिले, ये मैंने अपने हिसाब से बांट दिया। आपको ऐसा मिलेगा जैसे ये A greater than B सी, डी और ई। एक तो ये हो गया। इसी तरीके से एक और मिलेगा, ए, बी, सी, डी और ई। अब देखो आपको यहां से दो चीज मिलेगी। अगर आपने शुरुआत की ए से, ध्यान से समझना आप, अगर आपने ए से शुरुआत की और आप ई तक जा रहे हो तो आप देखना ये जो खुला मुंह है ये ए की तरफ है, ठीक है। इसको हम कहते हैं स्टैंडर्ड सीरीज। स्टैंडर्ड मतलब सारे जो साइन है इनका फेस जो है वो ए की तरफ है, यानी सेम फेसिंग है इनका। ये तो हो गई स्टैंडर्ड सीरीज। आगे से मैं इसको स्टैंडर्ड और नॉन स्टैंडर्ड ही बोलूंगा, इसीलिए मैं आपको अभी इस पर जोर दे रहा हूं, इसको समझा रहा हूं। इस केस में देखो आप, ये ए है और ये ई है। आप देखो ये साइन ऐसे था और इसके जस्ट आगे इसका अपोजिट आ गया, यानी कि ये जो होगी वो आपकी अपोजिट साइड, अपोजिट फेसिंग होगी। तो इसीलिए आप ध्यान रखो कि जहां आपको अपोजिट मिले, मतलब चिन्ह एकदम से ऐसे कॉन्ट्राडिक्टरी मिले कि भाई एक चिन्ह इधर है, एक चिन्ह इधर है, इसका मुंह इधर है, तो वो होगी हमारी नॉन स्टैंडर्ड सीरीज। और एक अगर सारे चिन्हों का मुंह जो है वो एक ही तरफ हो तो इसको हम लोग स्टैंडर्ड सीरीज बोल देंगे, ठीक है। अब इन सबका फेस एक तरफ होगा। अब इसके क्या-क्या फायदे हैं, क्या-क्या नुकसान है, क्या-क्या इससे क्वेश्चंस बनते हैं वो देख लेते हैं। सबसे पहले मैं बात करूंगा आपसे स्टैंडर्ड सीरीज की। स्टैंडर्ड सीरीज के क्वेश्चंस कैसे बनेंगे, जो हमने अभी माना वो स्टैंडर्ड सीरीज से क्या-क्या कंसेप्ट क्लियर होंगे हमारे। जैसे ये एक दिया हुआ है ए, बी, सी और डी, ठीक है। ऐसा एक आपको क्वेश्चन मिलेगा और इसके बाद में ऐसा ऐसा मिल जाएगा आपको कि A is greater than C, A is greater than D, B is greater than D, B is less than D, A is less than D. इस तरीके से बहुत सारे निष्कर्ष जो है वो आपको दिए जाएंगे। इसको हम लोग कहेंगे कथन, अंग्रेजी में बोले तो स्टेटमेंट, और इसको बोलेंगे निष्कर्ष, ठीक है, और कंक्लूजन। अब देखो कथन और निष्कर्ष है क्या चीज। कथन यह है कि जैसे मैंने आपसे कोई बात कही, जैसे अभी चुनाव का माहौल चल रहा है, नेताजी आए अपने क्षेत्र में और नेताजी ने हमसे एक बात कही कि अगर आप हमें वोट देते हैं तो आपके क्षेत्र का विकास तय है, आपके क्षेत्र में सड़क आ जाएगी। अब नेताजी ये बात बोल के और चले गए। अब जब चार लोग जुड़े तो इन चार लोगों ने बैठ के डिस्कस किया कि यार अगर इन नेताजी को वोट दिया जाए तो हमारे क्षेत्र में सड़क बन जाएगी। ये बात तो नेताजी बोल गए, लेकिन इससे निष्कर्ष आपने क्या क्या निकाला? आपने निष्कर्ष ये निकाला कि अगर इन नेताजी को वोट नहीं दिया तो इसका मतलब हमारे क्षेत्र में सड़क नहीं बनेगी। तो जो बात आपसे कही जाए वो तो है कथन, और निष्कर्ष आप खुद जो लगाते हो वो है। जैसे ए से लेके डी तक देखा जाए, ये एक दूसरे से बड़े हैं। जैसे अगर मैंने ए को मान लिया अगर ये पंद्रह है तो हंड्रेड परसेंट ये इससे कम होगा दस, ये इससे कम होगा सात, ये इससे कम होगा पांच। यानी कि आप कोई सा भी केस बता दो उसमें ए हमेशा जो है वो डी से बड़ा ही होगा। तो ऐसे केस में जब ये स्टैंडर्ड सीरीज है और अगर ये फेस इस तरीके से आ जावे, एक जैसे आ जावे, तो हमेशा ये चीज सही रहेगी। मतलब जैसे A is greater than C, आप देखो ए से लेके सी तक, ए से लेके सी तक मैं देख रहा हूं कि ये स्टैंडर्ड सीरीज है और ए जो है वो ग्रेटर देन ही है, इसका मतलब ये सही है, ये कंक्लूजन। इसके बाद ए से लेके डी तक ये भी बड़ा, ये भी बड़ा, ये भी बड़ा, मतलब ये भी हमेशा ठीक रहेगा। बी से लेके डी तक, बी से लेके डी तक आप देखो ये दोनों ही साइन जो है वो इस तरीके से है, B is greater than C और C is greater than D, इसका मतलब ये भी ठीक रहेगा। अगर बी और डी की बात करूं तो देखो इस बार खुला मुंह जो है वो डी की तरफ है, तो भाई अगर ये खुला मुंह डी की तरफ है तो डी तो छोटा है इससे, यानी कि ये बात सही नहीं है। इसके बाद में देखो मैं A is less than D, भाई ए जो है वो इसने जो कहा है, इसने जो निष्कर्ष निकाला है वो ये निकाला है कि ए छोटा होगा डी से। आप मुझे बताओ क्या ए कभी छोटा हो सकता है इस केस में? तो वो नहीं होगा, यानी कि ये नीचे वाले दो गलत होंगे और ऊपर वाले तीन सही होंगे। स्टैंडर्ड सीरीज में मैंने अभी बताया आपको कि तीन टाइप के साइन जो है वो आपके काम में लिए जाएंगे, या तो greater than, greater than equal to और बराबर, इन तीन के अलावा चौथा बनता नहीं है। बस इसको ऐसे पलट दिया जाता है, इसको ऐसे पलट दिया जाता है। ये तो साहब ये था, अगर यही ऐसा आ जाता ग्रेटर देन बी, सी और डी, ये दे दिया जाता आपको। अब मैं ए और डी के बारे में पूछ रहा हूं आपसे कि साहब ये ए है, ये ग्रेटर देन डी और A greater than equal to D, इन दोनों में से कौन सा ठीक होगा? भाई ये पहली चीज तो हमने जान ली कि सारे ही जो थे वो सिंगल सिंगल ही थे, लेकिन अब की बार जो है ये डबल वाले भी आ गए। भाई ये एक तरीके से देखा जाए तो ये ग्रेटर देन और बराबर इन दोनों को जोड़ के ही तो बनाया गया है, तो इसमें डबल चिन्ह जो है वो आपके काम में आया है। इन इसमें एक एक आया है, ये भी एक ही है। अब मैं आपसे पूछ रहा हूं कि भाई ए से लेके डी तक चिन्ह तो सब जो है वो सारे एक जैसे ही है, कोई दिक्कत नहीं है। भाई फेस तो जो है वो सबका इधर ही है, स्टैंडर्ड सीरीज है हमारी। अभी हम बात कर रहे हैं सिर्फ स्टैंडर्ड सीरीज की, स्टैंडर्ड सीरीज है, लेकिन आप देखो ए से लेके डी तक बीच में ये वाला भी आया है और बीच में ये वाला भी आया है, तो हम माने किसको सही किसको माने? तो A is greater than D अगर बीच में कहीं भी सिंगल निशान आया है तो वो तो हमेशा सही होगा, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन ये सही होगा कि नहीं होगा इसकी हम लोग थोड़ी सी जांच कर लेते हैं, समझते हैं अपने हिसाब से कि भाई डी अगर चार है तो इससे बड़ा होगा ये पांच, ठीक है। अगर मैं बी की बात करूं तो B is greater than equal to C, यानी कि बी पांच भी हो सकता है लेकिन इससे बड़ा होगा।
बी पांच भी हो सकता है, बी सी के बराबर भी हो सकता है, और लेकिन बी जो है वो इससे बड़ा भी होगा, बड़ा भी हो सकता है, तो ये छह भी हो सकता है। और अगर ये छह हो गया तो ये इससे बड़ा ही होगा, तय है कि सात होगा। अब एक बात बताओ, ए से लेकर डी तक क्या कहीं ये इसके बराबर आ सकता है? तो इस बात की कोई संभावना नहीं है, तो ये बिल्कुल गलत है, ये गलत है, ये कंक्लूजन आप इससे नहीं निकाल सकते। समझना और क्वेश्चंस देखते हैं इसके क्वेश्चंस और कैसे कैसे बन सकते हैं। जैसे देखो, A greater than B, C, D. अब की बार मैंने तीनों ही लिख दिए, ए से लेके डी के बीच में मैं पूछ रहा हूं और मैं आपसे कहता हूं कि साहब इनके बीच में क्या, कौन सा चिन्ह होगा जो बिल्कुल ठीक होगा। ये आपको कथन में दिया जाएगा, जब इसका क्वेश्चन आएगा तो ये आपको कथन में दिया जाएगा, ये स्टेटमेंट है और ये आपका कंक्लूजन है। तो आपको ये बताना है कि भाई ए से लेकर डी के बीच में कौन सा चिन्ह जो है वो बिल्कुल सूट करेगा। हमें पता है ये जो सीरीज है ये एक स्टैंडर्ड सीरीज है। अब स्टैंडर्ड सीरीज में ए हमेशा बड़ा होगा इससे, एक तो ये वाला आ गया, एक ये वाला आ गया और एक ये वाला आ गया। तीनों ही चीजें आप, तीनों ही साइन आपको बीच में दिए हुए हैं। अब इनमें से कौन सा सही होगा, बस यही बात आपको समझनी थी। मेन बात जो है वो इसकी यही है। देखो क्या करें, जब कभी, अब यहां से नोट करने वाली बात है आपके लिए ये कि भाई स्टैंडर्ड सीरीज में, स्टैंडर्ड सीरीज में यदि तीनों चिन्ह आ जावे, तीनों चिन्ह आ जाए तो जो सिंगल चिन्ह है, जो सिंगल है यानी कि या तो ये आ जावे या ये आ जावे, तो जो सिंगल साइन है, सिंगल साइन ही सत्य होगा, यानी केवल यही सही होगा, बाकी सारे जो है वो गलत होंगे। मतलब अगर ए से डी की बात की जाए तो सिर्फ ये बात सही है कि ए हमेशा डी से बड़ा होगा, ये बात भी गलत है और ये बात भी गलत है। क्यों गलत है आपको समझ में आ गई होगी कि अगर ये पांच होता, सी और डी की मैं बात करूं तो इसका मतलब ये है कि सी इसके बराबर होगा, यानी कि ये भी पांच होगा। लेकिन अगर मैं बी पे जाऊं तो बी का मतलब है कि बी सी के बराबर भी हो सकता है। अगर मैं इसी चीज को ऐसे खोल के लिख देता तो इसका मतलब ये होता है कि बी या तो बड़ा होगा सी से या बी जो है वो बराबर होगा सी के, यानी कि अगर ये पांच है तो हो सकता है ये भी पांच ही हो, लेकिन ये पांच से कम नहीं हो सकता। ये पांच है तो हो सकता है ये छह भी हो जाता, यानी कि ये छह हो जाए, और अगर ये छह है तो फिर ये सात हो जाएगा। आप मुझे बताओ कि बी और डी क्या दोनों बराबर हो सकते हैं क्या कभी? ये सॉरी ए और डी ये कभी भी दोनों बराबर नहीं हो सकते। तो पहली बात तो ये बात गलत हो गई। दूसरा, इसका मतलब ये है, इसका जो मतलब है, इसका मतलब है A is greater than D, ये बात तो ठीक है, लेकिन अगर इसकी बात करें तो A is greater, A is equal to D, भाई ए कभी भी डी के बराबर नहीं हो सकता।
तो क्या समझे आप कि स्टैंडर्ड सीरीज में यदि सभी चिन्ह आ जाए, यदि सभी चिन्ह आ जाए तो जो सिंगल वाला साइन होगा सिर्फ वही सही होगा, यानी कि आपको ऐसे प्रायोरिटी देनी है। अगर आपको तीनों चिन्ह मिल जाए किसी सीरीज में तो ये वाला अगर आया है तो फिर ये सही होगा, मान लीजिए ये वाला नहीं आया, ये दोनों आया है तो फिर ये सही होगा, अगर ये भी नहीं आया तो फिर ये सही होगा। कैसे और समझना आप, ये तो हो गया पहला। और क्या कर सकते थे, अगर मैं यहां से देखता बी और डी के बारे में, अगर मैं बी और डी की बात करता, ये बी और डी है। अब आप मुझे बताओ कि भाई ए इसमें नहीं है, भाई हमारी जो कैलकुलेशन है, हमें जो पूछा गया है उसमें सिर्फ बी और डी पूछा गया है। तब आप क्या करते, आप देखो बी और डी के बीच में क्या ये साइन आया है, तो हम कहेंगे जी नहीं आया साहब, या तो ये आया है या ये आया है। तो इसका मतलब अगर ये आ जाता B is equal to D, अगर ये आ जाता इसमें तो ये वाला तो है ही नहीं इसमें, तो ये वाला गलत हो जाता, ठीक है। इसके बाद अगर मैं बात करूं इसकी, इसकी बात करूं तो ये वाला दिया हुआ है तो इसका मतलब ये ठीक होगा, और ये वाला जो है ये भी आपको दिया हुआ है लेकिन आपको प्रायोरिटी इसको देनी थी तो ये वाला ठीक होगा। यानी इसमें सिर्फ और सिर्फ ये सही होगा। यानी हमारा काम क्या रहेगा, हमें काम ये करना है कि हमें ये देखना है कि या तो सिंगल, या तो ये ग्रेटर देन आया हो या लेस देन आया हो। अगर ये आया है तो सिर्फ ये वाला ठीक होगा, चाहे तीनों आ जाए लेकिन ये वाला ही सही होगा, बाकी दोनों गलत होंगे। अगर ये वाला नहीं है हमारी सीरीज में और ये दोनों है तो इनमें से सिर्फ ये वाला ठीक होगा, और सबसे लास्ट में अगर कुछ नहीं है तो फिर ये होगा। बात समझ में आई क्या? एक दो क्वेश्चंस और करते हैं। जैसे A is greater than B, greater than equal to C, greater than equal to D, greater than E, greater than F और G, ठीक है। इसमें भी ये लगा लेता हूं, ये बराबर G, ऐसा आपको दिया हुआ है। और मैं आपको बहुत सारे कंक्लूजन देता हूं, ये तो आपको कथन है और मैं बहुत सारे निष्कर्ष देता हूं। जैसे पहला मैंने दे दिया A is greater than C, दूसरा दे दिया A is greater than equal to D, तीसरा दे दिया आपको A is greater than E, चौथा दे दिया आपको A is greater than F, पांचवा दे दिया आपको B is greater than equal to D, छठा दे दिया B is greater than D, सातवां दे दिया B is greater than E, आठवां दे दिया B is greater than equal to E, नौवां दे दिया B is greater than equal to F, दसवां दे दिया आपको E is greater than G, ग्यारहवां दे दिया E is greater than equal to G. ये मैंने बहुत सारे एक ही क्वेश्चन के बहुत सारे क्वेश्चंस बना दिए। अब आप क्या करोगे, बस आपको ये पता लगाना है कि इनमें से कौन सा सही है और कौन सा गलत है। चेक कर लेते हैं सबसे पहले। जैसे देखो, मैं जिसके बारे में पूछूं आपको सिर्फ वहां से वहां तक सीरीज देखनी है। सीरीज तो आपको बहुत बड़ी दी हुई है, इससे आपको मतलब नहीं है। आप तो सिर्फ ये देखो कि ए से सी तक का क्या सीन है। अगर मैं ए से सी तक देखूं तो देखो ये एक स्टैंडर्ड सीरीज है, वैसे ये दिख रही है आपको, ये पूरी स्टैंडर्ड सीरीज ही है। इसमें ए से सी तक अगर हम देखें तो ए जो है वो बड़ा है किससे, सी से, ए ग्रेटर देन सी। आप देखो इसमें दो चिन्ह आए हैं, ये भी आया है और ये भी आया है। अगर इसके साथ साथ एक ये भी आता, अगर इसके साथ में ये भी आता तो देखो क्या होता। चिन्ह तो दोनों ही आए हैं, लेकिन मैंने आपसे कहा कि आपको वरीयता केवल इसी को देनी है। अगर ये आ गया तो फिर राजा ये होगा, बाकी सारी जो है वो प्रजा है। अगर ये आ गया तो राजा यही होगा, फिर बाकी सब प्रजा है। और अगर ये राजा नहीं है तो फिर ये जो इसका मंत्री है ये राजा होगा। बात को समझना आप। जैसे A greater than C, A बड़ा है सी से, ये आया क्या कहीं? भाई अगर इस पूरी सीरीज में देखा जाए तो ये चिन्ह आया है, इसका मतलब ये बात पूरी तरह सही है। अगर ये होता A is greater than equal to C, तो भाई greater than equal to C तो आया है, लेकिन राजा भी तो साथ में था, इसका मतलब ये इसका गलत हो जाएगा। ठीक है, आगे देखते हैं। A is greater than equal to D, A से डी तक अगर देखा जाए तो देखो ग्रेटर देन भी आया है और ग्रेटर देन इक्वल टू भी आया है, तो भाई इसको हम प्रायोरिटी नहीं देंगे। अगर ये आया है तो इसका मतलब सही यही होगा, यानी कि ये जो है ये सही नहीं होगा। यहां सही क्या होगा, A is greater than D। अगर ये आ जाता तो ये पूरी तरह सही होता। अभी क्वेश्चंस और करेंगे इसके कि क्वेश्चन कैसे आते हैं और आपको आंसर कैसे देना है। और समझो, अगर A is greater than E की बात हो रही है तो आप सबसे पहले A से लेके E तक की सीरीज देखो। आपको ये स्टैंडर्ड सीरीज दिख रही है, सबके मुंह जो है वो एक ही तरफ खुले हुए हैं। अब देखो A से E तक ग्रेटर देन भी आया, ग्रेटर देन इक्वल टू भी आया है, लेकिन जो सही माना जाएगा वो केवल ग्रेटर देन माना जाएगा, ग्रेटर देन इक्वल टू ठीक नहीं होगा। <clears throat> यानी कि ये बात सही है। अगर मैं बात करूं ए से एफ तक तो देखो ये ए रहा और ये एफ रहा। यहां अगर पूरी तरह देखा जाए तो सारे चिन्ह जो है वो एक जैसे ही है, भाई एक ही तरफ मुंह है सबका, लेकिन यहां ग्रेटर देन भी है, ग्रेटर देन इक्वल टू भी है, यानी कि ए जो है वो हमेशा इससे बड़ा होगा, ये इससे बड़ा या बराबर नहीं हो सकता। भाई एक आप खुद बताइए कि ए जो है वो कभी एफ के बराबर हो सकता है क्या? भाई बीच में साइन तो आ गया, लेकिन ये इसके बराबर हो सकता है क्या? कभी नहीं हो सकता, क्योंकि अगर ये जैसे मान लो एफ जो है वो पांच होता तो ई जो है वो या तो पांच होता या छह होता, भाई या तो इससे बराबर होगा या इससे बड़ा होगा। डी जो है वो इससे भी बड़ा होगा, यानी कि ये सात हो जाता, और अगर ये सात है तो सी सात हो सकता था या आठ हो सकता था। अगर सी सात या आठ है तो बी जो है वो इससे या तो बराबर होगा, यानी कि वो या तो सात हो सकता है या वो आठ हो सकता है, या इससे एक बड़ा ही होगा यानी कि नौ होगा, कुछ भी बड़ा हो इससे, और बी से बड़ा होगा ये यानी कि ये दस होगा। अब एक बात बताओ, दस हमेशा पांच से बड़ा ही होगा। आप तो अगर इसको ए बी सी डी ना लिख के हम तो इसको ऐसे लिखते कि ये दस है, और अगर इसको मैं ऐसे लिख देता, एफ को भी, जैसे इसकी बात करूं, इसको मैं दस लिख देता और एफ को लिख देता मैं पांच, तो एक बात बताओ, ये बात तो हमेशा सही होती, लेकिन क्या कभी ये बात सही हो सकती है क्या कि दस is greater than equal to पांच हो जाए, दस कभी पांच से बड़ा या बराबर हो जाए? माना कि ये इसके बीच में आ रहा है, लेकिन ये कभी भी सही नहीं हो सकता। बस यही निष्कर्ष आपको निकालना था। इसने तो आपको एक कथन दे दिया, आप अपने हिसाब से इसको बढ़िया से बढ़िया निष्कर्ष निकाल लीजिए। आगे देखते हैं, बी और डी की बात करें। देखो बी और डी में, बी और डी की अगर हम बात करें तो बी और डी में होगा क्या, समझना इसको, ग्रेटर देन सी और ग्रेटर देन डी, ऐसा दिया हुआ है आपको। मैं कहता हूं ये पांच होता, ये पांच होता तो ये पांच भी हो सकता था और ये छह भी हो सकता था। भाई greater than equal to D का मतलब है कि सी जो है वो डी से बड़ा या बराबर होगा, तो बराबर में तो हमने पांच ले लिया और बड़ा जो है वो छह ले लिया। इसके बाद अगर बी की बात करूं तो बी जो है वो सी से बड़ा या बराबर होगा, यानी कि ये पांच भी हो सकता है, छह भी हो सकता है, सात भी हो सकता है। लेकिन यहां से एक चीज ये पता लगी अपने को कंफर्म कि बी जो है वो डी से या तो बड़ा होगा या इसके बराबर होगा। ऐसा कभी नहीं कह सकते आप कि बी जो है वो डी से बड़ा ही होगा, हमेशा हंड्रेड परसेंट। देखो सत्य वचन वो होता है जो हर केस में फिट बैठे। जैसे सूरज पूरब से उगता है, ये यूनिवर्सल ट्रूथ है, इसमें कोई मीनमेक नहीं है। सेम कहानी यहां है, जो बात हंड्रेड परसेंट सही है, जो बात हंड्रेड परसेंट सही है इसका मतलब वो सही है, और अगर ये निन्यानवे परसेंट भी सही है इसका मतलब इसको पूरी तरह सही नहीं माना जाएगा। यानी ऐसा हो सकता है, ऐसा होगा नहीं हर बार। जो हर बार अगर जैसा होगा तो वो पूरी तरह सही है। जैसे अब यहां हमने देखा कि यहां जो चिन्ह आया है वो ये आया है, तो अब राजा इसी को माना जाएगा, अब इसका कोई रोल नहीं है। समझ गए आप? तो ये बात गलत हो जाएगी इस केस में, ये ठीक होगा। यानी कि यहां अगर देखा जाए B is greater than equal to D, इसका मतलब ये बात सही है। फिर बी और डी की बात करें, देखो बी और डी के बीच में हमें तो सिर्फ यही देखना है, हमारा काम जो है वो सिर्फ इतना ही है कि आप तो ये देखो कि ये आया है तो ये सही होगा, कि साहब तीनों चिन्ह आ गए तो बस फर्स्ट प्रायोरिटी इसको देनी है। अगर ये आया है तो, अगर ये नहीं आया है तो फिर ये सही होगा, और अगर ये भी नहीं आया तो फिर ये सही होगा, बस बात खत्म। अगर तीनों आ जाएं तो सिर्फ ये वाला सही होगा, बाकी सारे गलत होंगे। बस इतना सा काम अपने को करना है। तो B is greater than D, B is greater than D। अब देखो इसमें ग्रेटर देन तो कहीं आया ही नहीं, ग्रेटर देन इक्वल टू जरूर आया है, इसका मतलब ये बात जो है वो आपकी गलत हो जाएगी। आगे चलते हैं, B is greater than E, B is greater than E। अब आप देखो B और E के बीच में अगर आप गौर से देखोगे तो आपको दिख जाएगा B और E के बीच में जो सीरीज बन रही है, क्या वो स्टैंडर्ड सीरीज बन रही है क्या? यानी सबका चिन्ह मुंह जो है वो एक ही तरफ है। अब B और E की अगर हम बात करें तो देखो इस पूरी सीरीज में ये वाला चिन्ह आया है और ये वाला चिन्ह आया है, तो भाई राजा तो यही रहेगा, हम तो सिर्फ इसको ही प्रायोरिटी देंगे, बाकी अगर ये आ गया तो ये गलत है। जैसे ये इस बाद वाले में आया तो ये गलत है, ये कभी हमेशा सही नहीं होगा। ठीक है, आगे देखो ये B और F की बात करें हम लोग तो भाई B और F के बीच में ये वाला साइन भी आया है और ये वाला साइन भी आया है, तो भाई प्रायोरिटी जो हम देंगे तो वो B greater than F को ही देंगे, ये बात जो है वो गलत है। आगे चलो E और G की बात करें, अगर मैं E और G की बात करूं तो भाई इस केस में ग्रेटर देन इक्वल टू भी आया है और बराबर भी आया है, तो भाई पहले प्रायोरिटी इसको दी जाएगी, तो पहले प्रायोरिटी इसको दी जाएगी, जबकि वो भी नहीं है, इसमें तो ग्रेटर देन है, ये बिल्कुल गलत हो जाएगा, और ये आया है तो ये पूरी तरह सही हो जाएगा। ठीक है, तो ये स्टैंडर्ड सीरीज से क्वेश्चंस बनते हैं। पहली चीज तो ये हो गई, लेकिन इसमें ट्विस्ट कहां आता है वो समझे आप। इसमें ट्विस्ट कहां आता है, तो ट्विस्ट देखो यहां आता है, जैसे A greater than B, C, D और E, ऐसा दे दिया आपको। ठीक है, अब यहां क्या क्या बातें सही होंगी, A greater than E, ये बात पूरी तरह सही होगी। अगर ये आ जाता E, ये गलत होता, अगर ये आ जाता तो ये भी गलत होता। हमने देखा A से लेके E के बीच में सारे चिन्ह आए हुए हैं, लेकिन सही जो होगा वो कौन सा होगा, केवल ये वाला, और बाकी कोई सा भी इसमें ठीक नहीं होगा। ट्विस्ट स्टोरी में यहां से आता है कि जैसे B से D के बीच की बात करें, और ये आपको ऐसा दे दिया, पहला ये दे दिया और दूसरा ये दे दिया, और b equal to D. अच्छा, b से d के बीच में मैं आपसे ऐसे ही पूछता हूं कि b से d के बीच में क्या आना चाहिए था, b से लेके d के बीच में क्या आना चाहिए, तो आपका जवाब क्या होगा? आप सिंपल सा ये कहेंगे कि साहब b से लेके d तक जब हमने देखा इस सीरीज को, तो ये पहली बात तो स्टैंडर्ड सीरीज है, इनके सबके चिन्ह जो है वो एक ही तरफ है, सबके मुंह जो है वो एक ही तरफ है, और ग्रेटर देन इक्वल टू आना चाहिए, यानी इसके बीच में जो सही होगा वो ये वाला होगा, इसके बीच में अगर ये आ गया तो ये भी गलत है, और इसके बीच में ये आ गया तो ये भी गलत है। लेकिन यहां से एक बात समझनी थी, और वो क्या थी कि भाई एक बात बताओ, B greater than equal to D, इसका मतलब है क्या? एक्चुअली में देखा जाए तो है क्या कि अगर साहब D पांच होता तो B जो है वो या तो पांच होगा या छह होगा, इसका मतलब ये है। अब मुझे बताओ कि इसको अगर मैं टुकड़ों में लिखता, ये चिन्ह जो है इस चिन्ह का मतलब यही है कि या तो ग्रेटर देन है या इक्वल टू है, तो भाई B जो है वो या तो बड़ा होगा D से या B जो है वो बराबर होगा D के। भाई ये दो बातों के अलावा तीसरी बात तो आप कह ही नहीं सकते ना। जैसे आप आ, आदमी में दो गुण होते हैं, या तो ईमानदार या बेईमान, ठीक है। अब आपको नहीं पता कि सामने वाला आदमी कैसा है, लेकिन आप उसको देख के ये कह सकते हो कि भाई या, या तो ये आदमी ईमानदार होगा या ये आदमी बेईमान होगा, यानी कि आपको कुछ भी नहीं पता, तो ये बात आपको जरूर पता है कि ये दोनों में से कोई ना कोई एक जरूर होगा, या तो ये ईमानदार होगा या ये बेईमान होगा। जैसे कोई सामने आदमी खड़ा है तो आप उसको देख के दो बातें कह सकते हो कि या तो इसके पास रोजगार है या इसके पास रोजगार नहीं है, बात खत्म। पार्ट टाइम वाली बात मैं नहीं कर रहा हूं, या तो इसके पास रोजगार है या इसके पास रोजगार नहीं है, या तो ये रोजगार वाला है या बेरोजगार है, बस इन दो के अलावा तीसरी चीज नहीं हो सकती। जैसे अगर हम बात करें कि साहब या तो दिन होगा या रात होगी, तो दो में से कोई एक तो हंड्रेड परसेंट होगा ना। अगर कोई आदमी अंधा है, उसको नहीं दिखता कि सामने है क्या, तो उसको यह बात तो पता होगी कि या तो दिन होगा या रात होगी। सेम कहानी यहां है कि भाई अगर हमें दिख रहा है कि B is greater than equal to D, इसका मतलब या तो B D से बड़ा होगा या B जो है वो D के बराबर होगा, तो इसका मतलब दोनों में से कोई एक बात तो सही होगी। तो जब भी स्टैंडर्ड सीरीज में ऐसा आ जावे, मैं लिख भी देता हूं इसको कि अगर स्टैंडर्ड सीरीज में, स्टैंडर्ड सीरीज में ये वाला चिन्ह हो चाहे ये वाला चिन्ह हो, ग्रेटर देन इक्वल टू को ग्रेटर देन और इक्वल टू दोनों रूप में दिया जावे, दिया जाए तो दोनों में से कोई एक सही होगा। समझे क्या बात को? दोनों में से कोई एक सही होगा।
यहां से हम ये समझ पाए कि साहब अगर ये चिन्ह आ जावे और ये ऐसा का ऐसा नहीं दिया, इसको तोड़ के दे दिया हमें, ध्यान में रखने वाली बात यही थी इसमें, अगर इसको तोड़ के दे दिया तो इसका मतलब या तो ये सही होगा या ये सही होगा, बस यही बात अपने काम की थी। और देखते हैं एक क्वेश्चन आप कितना सीख पाए, फिर स्टैंडर्ड सीरीज का अपना काम हो गया। A D M I R K L ऐसा आपको दिया हुआ है, ये एक बड़ी सी सीरीज आपको दे दी। अब इसमें जैसे आपसे क्या क्या पूछ लिया, आपसे पूछ लिया A M A K B I ये आई आई के एल ये आपसे इतने सारे जो हैं वो मैंने निष्कर्ष पूछ लिए। अब आपको बताना है कि साहब इनमें से कौन सा सही होगा। बताओ। सबसे पहले तो ये देखो कि साहब ये स्टैंडर्ड सीरीज है या नहीं है। अब स्टैंडर्ड सीरीज भी आगे चल के अपन ऐसे देखेंगे कि जैसे मान लो ए से लेके एम तक है, एम के जस्ट बाद में मान लो ये वाला चिन्ह आ जाता तो हमें तो सिर्फ ए से लेके एम तक की सीरीज देखनी है, बाकी पूरी सीरीज से अपने को कोई लेना देना नहीं है। पहली चीज तो ये समझो आप, ए से लेके और सिर्फ एम तक देखो आप, तो ए से लेके एम तक सबके मुंह एक तरफ है, इसका मतलब ये स्टैंडर्ड सीरीज है, और सबके मुंह में से भी राजा जो होगा वो ये वाला होगा, यानी कि आए तो ये दोनों ही हैं। अगर मेरे को ये नहीं देते और मेरे से ये पूछ लेते कि भैया आप तो ये बताओ कि ए से लेके एम तक इसके बीच में चिन्ह कौन सा आएगा, जैसे मैं आपसे ये पूछ लेता कि बी से लेके आई के बीच में चिन्ह कौन, कौन सा आएगा, आर से लेके एल के बीच में चिन्ह कौन सा आएगा, बी से लेके एम के बीच में चिन्ह कौन सा आएगा? मैं आपको ऐसे कंक्लूजन देता ही नहीं, मैं तो आपसे ये पूछता हूं कि आप तो खुद देख के बताओ क्या आएगा। तो देखो ए से लेके एम के बीच में ये वाला चिन्ह भी मिल रहा है और ये वाला चिन्ह भी मिल रहा है। A is greater than M भी होगा और A is greater than equal to M भी दिख रहा है अपने को, लेकिन हमें जो प्रायोरिटी देनी है वो इसको देनी है, ये आंसर नहीं होगा। यानी कि हम देख के बता सकते हैं कि साहब इसके बीच में ये वाला चिन्ह लगेगा। हम तो चिन्ह लगाना सीख रहे हैं सीधा। बी और आई की बात करूं मैं तो देखो बी ये रहा और आई ये रहा। अब बी से आई के बीच में आपको दिख रहा है कि ये एक स्टैंडर्ड सीरीज है, तो आप क्या करोगे, आप क्या करोगे इस केस में? आप देखो बी से आई तक देखो, आप तो सिर्फ बी से आई तक आपको ये वाला चिन्ह भी मिल रहा है और ये वाला भी मिल रहा है, इससे आपको कोई लेना देना नहीं है। आपका आंसर सिर्फ जो होगा वो सिर्फ ये वाला होगा, ठीक है, सिर्फ ये वाला आएगा बीच में। और जैसे एक ये मैं यहां और लगा देता हूं और ये एम और आर भी लिख देता हूं। अब देखो आप, तीसरा है आर और एल। आर और एल के बीच में अगर देखा जाए तो या तो ये वाला चिन्ह है या ये वाला चिन्ह है। अब एक बात बताओ, ये आया ही नहीं तो ये तो पॉसिबल ही नहीं है, ये नहीं आएगा फिर, तो फिर क्या आएगा? आर और एल के बीच में ग्रेटर देन इक्वल टू, अब राजा जो होगा वो वो वाला होगा, यानी कि इन दोनों के बीच में ये वाला चिन्ह आएगा, ठीक है। बी और एम की बात करता हूं मैं, बी से लेके अगर आप एम तक चलेंगे तो वही ग्रेटर देन और ग्रेटर देन इक्वल टू, तो यहां जो आंसर होगा वो ग्रेटर देन वाला होगा कि बी जो है वो हमेशा बड़ा ही होगा एम से, कभी इसके बराबर नहीं हो सकता। आगे चलते हैं, एम और आर की बात करें तो ये रहा देखो एम और ये रहा आर. एम और आर के बीच में सिर्फ ये वाला चिन्ह आया है, इसका मतलब इसका जो आंसर होगा वो सिर्फ ये वाला होगा, ठीक है। इस तरीके से हमें इसके क्वेश्चंस करने हैं। अब यहां से शुरू करते हैं, जैसे ए से एम के बीच में देखो आप, ए से एम तक अगर हम जाएं तो सिर्फ ग्रेटर देन है और ग्रेटर देन इक्वल टू है, तो भाई आंसर जो होगा वो ग्रेटर देन होगा, ना कि ये होगा, तो ये बात गलत हो जाएगी। ये इसके बीच में दिख जरूर आया है आपको, लेकिन प्रायोरिटी की बात करते हैं। प्रायोरिटी की बात यह है कि जिसको थ्री स्टार मिलने हैं वो इसको मिलने हैं। अगर ये नहीं होता तो फिर ये जो थ्री स्टार है ये इसको मिलते हैं। भाई अभी तो इसमें ये वाला चिन्ह दिया हुआ है, अगर ये नहीं होता, ये भी अगर इस तरीके से होती, ये भी अगर इस तरीके से होती, तब हम ऐसा कर सकते थे। या मान लो, या ऐसा मान लो कि अगर यही सीरीज ऐसी होती, बी डी और ये एम, अगर ये होता तब ये चीज सही हो जाती, लेकिन अभी जो है इसके बीच में राजा बैठा हुआ है इसलिए ये नहीं होगा। सिंगल चिन्ह आया हुआ है तो प्रायोरिटी इसी को देंगे। दूसरा देखो, ए और के के बीच की बात करें, ए और के में के तक जाओगे आप तो ग्रेटर देन इक्वल टू भी नजर आएगा, बराबर भी नजर आएगा, तीनों ही चिन्ह है, लेकिन प्रायोरिटी जो हम देंगे वो किसको देंगे, हम ग्रेटर देन को ही देंगे। अगर यहां आपका ये आ जाता ना ग्रेटर देन के, तो ये दिख रहा है अपने को चिन्ह इसमें, लेकिन ये गलत होता, ये सही नहीं होगा। क्यों नहीं होगा, पहले मैंने आपको समझा दिया पूरा। आगे चलो।
बी और आई की बात करें तो देखो बी और आई में ग्रेटर देन इक्वल टू भी है, ग्रेटर देन भी है, तो ये वाला सही होगा। इसके बाद B equal to I, B और आई की बात करें तो इक्वल टू तो दूर दूर तक ही नहीं है। अरे भैया आप तो सबसे लास्ट में हो, तो आपको तो दूर दूर तक नहीं देखेंगे। सबसे पहले तो हम इनको देखेंगे, अगर राजा जी हैं तो राजा जी को, उसके बाद में इनके प्रधानमंत्री जी हैं। आप तो नौकरों में आते हो। इसका वैसे देखा जाए तो बेचारे का कोई रोल भी नहीं है, बराबर का कोई रोल नहीं है, ये किसी काम का नहीं है, ये आपको कभी डिस्टर्ब नहीं करेगा। डिस्टर्ब जो करेंगे वो ये दोनों करेंगे, एक प्रधानमंत्री एक उप प्रधानमंत्री, ठीक है। आई और के की बात करें तो देखो आई से लेके के तक, आई से लेके के तक अगर आप जाओगे तो देखो आपको ग्रेटर देन इक्वल टू भी मिलेगा और बराबर भी मिलेगा। इसका मतलब फर्स्ट प्रायोरिटी इसको देंगे तो ये वाला सही होगा। अगर ये ऐसा आ जाता ना आई बराबर के, तो ये गलत होता। क्यों? क्योंकि आई या तो बड़ा होगा या के के, के के बराबर होगा। आपने तो कह दिया कि सिर्फ बराबर होगा, बराबर नहीं होगा ये, ये या तो इससे बड़ा होगा या इसके बराबर होगा। आगे चलते हैं, आर और एल की बात करें, आप बताओ आर से लेके एल तक क्या सीन है? ये दोनों चिन्ह आए हुए हैं, तो दोनों में से ये नहीं है तो ये भी नहीं होगा भाई, या तो ग्रेटर देन इक्वल टू आना चाहिए था, ग्रेटर देन इक्वल टू नहीं है, बराबर दे दिया, ये आंसर नहीं होगा, ये सही बात नहीं होगी। आर और अगर एल की बात करें ये भी सही नहीं होगा, क्यों? ग्रेटर देन इक्वल टू आना चाहिए था। लेकिन अब कहानी में ट्विस्ट है, ट्विस्ट ये है कि भाई ये जो दोनों दिख रहे हैं मुझे, ये जो दोनों दिख रहे हैं, इन दोनों में से कोई एक तो सही होगा क्या? अरे भाई हमारे हिसाब से जो सही आंसर आना चाहिए था वो ये आना चाहिए था, R is greater than equal to L, लेकिन इसने हमें तोड़ के दे दिया R is greater than L और R is equal to L, इसने ये वाला दे दिया आपने को। तो एक बात बताओ, इन दोनों में से कोई एक तो सही होगा क्या? तो ये वाली जो कंडीशन है वो है आपकी आइदर और की, अथवा जिसको हम लोग कहते हैं, यानी कि हमें जब ये मिलेगा तो हम कहेंगे कि एफ या जी दोनों में से कोई एक सही होगा, दोनों में से कोई एक सही होगा, दोनों अलग-अलग तो गलत होंगे लेकिन दोनों में से कोई एक बात सही होगी, क्योंकि इसके अलावा तीसरी कंडीशन ही नहीं बनती। भाई आप सामने बैठे हो, आप इस वीडियो को देख रहे हो, मैं इधर बैठा हूं, मैं ये कहता हूं कि आप जो सामने बैठे हो मुझे नहीं पता आपकी उम्र कितनी है, मुझे नहीं पता, लेकिन मैं ये जरूर कह सकता हूं कि इस वीडियो को जो देखने वाले हैं वो या तो मेरे से बड़े होंगे या बराबर होंगे। एक बात मैंने ये कही। अब दो आदमी और बैठे हैं, देखो समझना इसको, मैं ये कहता हूं कि भाई मेरी जो वीडियो को देखने वाले हैं वो या तो मेरे से, यहां मैंने लिख दिया कि या तो मेरे से बड़े होंगे या बराबर होंगे, ठीक है। मैंने ऐसा कहा कि मेरी वीडियो को देखने वाले या तो मेरे से बड़े होंगे या बराबर होंगे। अब एक आदमी जो ये इधर बैठा था, ये आदमी जो इधर बैठा था इसने कहा कि साहब बड़े देख रहे हैं आपकी वीडियो को। एक आदमी जो इधर बैठा था ये कह रहा था कि साहब बराबर वाले देख रहे हैं आपकी वीडियो को। अब मैं किसकी बात मानूं? मैं तो ये कहता हूं कि मेरी वीडियो को देखने वाले या तो मेरे से बड़े हैं या मेरे बराबर के हैं, लेकिन इधर जो बंदा बैठा है वो कह रहा है साहब बड़े हैं आपसे, ये कह रहे हैं कि साहब बराबर है। तो दोनों में से किसी एक की बात तो सही होगी। भाई मैं तो दोनों की बात नहीं मानता, दोनों की बात तो सही नहीं हो सकती अलग अलग तो, लेकिन दोनों में से किसी एक की बात तो सही है ना भाई, एक की बात तो सही है। या तो कोई देख रहा होगा वो मेरे से बड़ा होगा या मेरे बराबर का होगा, अलग अलग दोनों ठीक नहीं है, लेकिन दोनों को अगर एक साथ मर्ज कर दिया जाए तो हम ये कह सकते हैं कि दोनों में से कोई एक बात तो सही होगी, ये तय है। तो इन दोनों में से कोई एक ठीक होगा। अब बारी आती है आर और एल की। R is greater than equal to L, R is greater than equal to L, इसका मतलब ये बात सही है क्योंकि इन दोनों के बीच में जो है वो ये वाला चिन्ह आया है, ठीक है। इसके बाद m ग्रेटर देन आर, भाई m और आर कहां कहां है, ये रहा m और ये रहा आर। अब आप देखो इन दोनों के बीच में, अगर इन दोनों के बीच में मैं देखूं m और आर के बीच में, तो आपको नजर आ जाएगा कि भाई ग्रेटर देन इक्वल टू है, जबकि यहां केवल ग्रेटर देन है, तो ये बात जो है वो गलत हो जाएगी। तो ये हमारी स्टैंडर्ड सीरीज की जो बातें थी मैन मैन, वो बातें मैंने आपको सिखा दी। स्टैंडर्ड सीरीज में हमने क्या देखा कि साहब अगर greater than, greater than equal to और बराबर आ जावे तो यहां जो हमारा कंक्लूजन सही होगा वो केवल और केवल ग्रेटर देन वाला होगा, गलत जो होगा वो ग्रेटर देन इक्वल टू और बराबर। यानी कोई भी दो चीजें आपको दी हुई है और दोनों के बीच में तीनों ही चिन्ह आए हैं, तो सिर्फ और सिर्फ ये वाला सही होगा, बाकी दोनों गलत होंगे। अगर आपको सिर्फ ग्रेटर देन और बराबर मिल जाए तो भाई इस केस में ग्रेटर देन इक्वल टू ठीक रहेगा, बराबर वाला जो है वो आपको गलत माना जाएगा, बराबर भी गलत माना जाएगा और ये वाला भी गलत माना जाएगा, ठीक है। अगर केवल बराबर ही दे रखा है तो फिर सही जो होगा वो बराबर वाला ही होगा, ग्रेटर देन इक्वल टू और ये वाला दोनों गलत हो जाएंगे। बात समझ में आई? ये हमने स्टैंडर्ड सीरीज में देखा। इसके बाद हमने एक चीज नई ये सीखी कि साहब अगर आइदर, आइदर और की सिचुएशन जो है वो यहां कहां बनेगी कि जैसे मान लीजिए हमें A is greater than equal to B दे दिया, तो अगर इसी चीज को ऐसे दे दिया जाता A is greater than B और A is equal to B, भाई इस चिन्ह को खोलेंगे तो इसका मतलब यही है ग्रेटर देन या बराबर, तो इन दोनों में से कोई एक सही होगा और गलत क्या क्या होगा, तो गलत अगर A is greater than B अगर ये अकेला ही दिया हुआ है, या A is greater than B ये भी अकेला ही दिया हुआ है, तो ये दोनों ही गलत हो जाएंगे। ये हमारी स्टैंडर्ड सीरीज से जितने भी बनने वाले क्वेश्चंस थे ये सारे हो गए।
इसमें आपको दो टाइप के सवाल मिलेंगे। जब क्वेश्चन हम देखेंगे तो एक में तो देखो ऐसा है कि जैसे आपको ये सीरीज दे दी, ये सीरीज दे दी, इस तरीके से दे दिया आपको C D greater than E, इस तरीके से चलता जाएगा। तो एक तो क्वेश्चन ऐसे मिलेंगे, दूसरे जो क्वेश्चन मिलेंगे वो ऐसे मिलेंगे कि ए डॉलर बी, इसका मतलब है ए बी से बड़ा नहीं है, ए बी से बड़ा नहीं है, बड़ा नहीं है, इस तरीके के क्वेश्चंस मिलेंगे। ये अब नेक्स्ट क्लास में हम लोग क्वेश्चंस करेंगे, उसमें देखेंगे। अभी सिर्फ आप ये समझो जो मैं समझा रहा हूं। आप कहोगे साहब स्टैंडर्ड सीरीज के तो आपने बता दिए सारे क्वेश्चन जितने भी बनते थे। अगर हम बात करें नॉन स्टैंडर्ड सीरीज की, उसमें क्या होगा? अब हम बात कर लेते हैं नॉन स्टैंडर्ड सीरीज की। साहब नॉन स्टैंडर्ड सीरीज क्या है? नॉन स्टैंडर्ड सीरीज है मतलब एक दूसरे से सब रूसे हुए हैं। रूसे हुए समझते हो, गुस्सा हो रखे हैं, एक ने मुंह इधर कर रखा है, एक ने मुंह इधर कर रखा है। जैसे शादी ब्याह में नहीं होते, एक आधा फूफा जी होते हैं या जीजा जी होते हैं, उनको मतलब फूफा जी को बड़ा ऐसा वो शब्द ही ऐसा है। आप जब किसी के फूफा जी बनोगे, अभी तो बहुत समय बाकी है, लेकिन जब आप किसी के फूफा जी बनोगे तब आपको ये फील आएगी, मतलब वहां एक अलग इज्जत होती है फूफा जी की। तो वो जो फूफा जी है, यूं समझ लीजिए ये तो आप हो, ये भाई साहब है, ये फूफा जी है, मतलब आप दोनों तो एक तरफ, आप तो भाई साहब की तरफ मुंह करके बैठे हो, फूफा जी ने कहा जो देखेगा वो हमारी तरफ देखेगा, हम नहीं देखेंगे। <clears throat> ये जीजा जी है, ये दोनों मिले हुए हैं, साडू भाई है एक तरीके से। ये ई है, ये एफ है और ये जी है, ठीक है, ये जी है। यहां आपको क्या दिख रहा है? यहां आपको ये दिख रहा है कि साहब इनके सबके जो चिन्ह है वो आंके बांके हैं, मतलब अलग अलग है, कोई व्यवस्थित नहीं है इनका। मतलब जैसे अगर मैं इनको मानना शुरू करता, अगर मैं इसको नंबर्स में मानना शुरू करता, तो मैं ये कह सकता था कि भाई अगर ये पांच है तो भाई ये इससे छोटा होगा, यानी कि ये चार होगा। यही बात है, इसका मतलब यही है। एफ की तरफ ये बंद सा मुंह है, इसका मतलब ये इससे कम होगा। अगर मैं ई की बात करता तो ई एफ के या तो बराबर होगा या इससे बड़ा होगा, यानी कि ये पांच हो सकता था। इसके बाद जी जो है वो इससे छोटा होगा, यानी कि हो सकता है वो तीन ही हो, भाई ई जो है वो इससे बड़ा होगा। इसके बाद अगर बात करें एफ की, तो भाई एफ इससे बड़ा होगा, हो सकता है वो दस हो जाता। अगर बी की बात करें तो बी एफ से छोटा होगा, यानी कि वो हो सकता है पांच ही रहे। और अगर बी से ए की बात करें तो हो सकता है ये सौ हो जाए। यानी कि यहां अनिश्चितताएं हैं, कोई कंफर्म नहीं है कौन बड़ा होगा कौन छोटा होगा। तो इस केस में क्या क्या कंक्लूजन निकल सकते हैं, क्या क्या निष्कर्ष निकल सकते हैं, वो जान लेते हैं। जैसे A greater than G, A G, A G, B और जी, जी।
बराबर ले लो इसको, F E B F G, यहाँ आई एच ले लो इसको, जी एच, ये इस तरीके से दे दिए मान लो आपको कुछ भी। तो आपको हमेशा ध्यान रखना है कि जब भी हमारे यहाँ नॉन स्टैंडर्ड सीरीज आ जाए, नॉन स्टैंडर्ड सीरीज में कोई भी सही नहीं होता है, चाहे कोई सा भी साइन आ जाए, कोई भी साइन सही नहीं है। कैसे भाई, इनमें कोई संबंध ही नहीं बनता। अगर संबंध नहीं बनता तो ए ग्रेटर देन जी ये भी गलत होगा, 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 ये भी गलत होगा। यानी आपको सिर्फ ये देखना है कि भाई हम जहां से शुरू हुए, जैसे मैं ए से लेके एफ तक शुरू हुआ, ए से लेके एफ तक गया तो ये चिन्ह ही जो है वो अलग अलग आ गए, इनके नॉन स्टैंडर्ड आ गए, सब एक तरफ देखते हुए है ही नहीं। तो जब सब एक तरफ देखते हुए है ही नहीं तो इसका मतलब इसके बीच में कोई संबंध होगा ही नहीं, हम कैसे डिसाइड कर सकते हैं ये? तो ये बात गलत हो गई। जैसे ए से लेके जी तक, पहली बात अगर हम करें, अगर हम ए से जी तक जावें, ये ए से लेके जी तक हम गए, तो ये बात जो है वो गलत है, गलत दिख रही है हमें, क्योंकि चिन्ह जो है वो एक इस तरफ है, एक इस तरफ है, एक इस तरफ है, तो ये बात गलत हो गई। ए बराबर जी ये भी नहीं हो सकता। अगर बी से जी की बात करें तो ये भी देखो एक इधर है मोर, एक इधर है, तो इनमें कोई संबंध नहीं होगा। बस देखते ही गलत कर देना है अपने को, देखते ही गलत कर देना है। ये बहुत आसान है, स्टैंडर्ड से भी आसान है, वहां तो फिर भी सोचना पड़ता है, यहां कुछ नहीं सोचना। बी और जी ये भी गलत। एफ और ई की बात करें तो देखो एफ और ई के बीच में ये नॉन स्टैंडर्ड सीरीज है, एक का मुंह इधर है, एक का मुंह इधर है, तो इसका मतलब इनमें बनती नहीं है, ये कोई कोई संबंध नहीं हो सकता इनके बीच में। बी और एफ की बात करें, ये बी है और ये एफ है, तो यहां ठीक है, चलो मैंने ये एक अकेला ही दे दिया। अच्छा एक एफ और आगे और है तो आई कर लेते हैं, ठीक है, इसको आई कर लेते हैं, ये आई है, तो ये बी और एफ के बीच में कोई संबंध नहीं है। और जी और एच के बीच में, जी और एच के बीच में भी आप जाओगे तो ये इनके बीच में भी कोई संबंध नहीं है, यानी कि ये भी गलत हो गया। अब आपके दिमाग में एक सवाल और आना लाजमी था कि साहब जब इसका कोई लेना देना ही नहीं है तो इसको फिर लिया क्यों, शामिल क्यों किया आपने? इसका भी रीजन मैं समझाता हूं आपको। इस पर, इसमें आपको क्या सावधानी रखनी है, बस नजर हटी दुर्घटना घटी, समझे बात को कि जैसे ये है A greater than B greater than equal to C D E और एफ। मैं कहता हूं ए से एफ के बीच में ये वाला चिन्ह आ जाए, ए से एफ के बीच में ये वाला चिन्ह आ जाए, ए के बीच में ये वाला आ जाए, ए के बीच में ये वाला आ जाए, इनके बीच में ये आ जाए, इनमें से कोई सा भी चिन्ह आ जाए। मैं तो ये देख रहा हूं कि ए से लेके एफ तक ये एक नॉन स्टैंडर्ड सीरीज है। सबसे पहला काम आपको यही करना है कि देखना है कि ये स्टैंडर्ड सीरीज है या नॉन स्टैंडर्ड सीरीज है। तो ये नॉन स्टैंडर्ड सीरीज है, यानी इसके चिन्ह जो है वो आंके बांके दिए हुए हैं, एक इधर दिया हुआ है, एक इधर दिया हुआ है। सबसे पहले ए से एफ तक देखो, ए से एफ तक मुझे दिख रहा है नॉन स्टैंडर्ड सीरीज है, तो ये संबंध सही नहीं होगा। A less than equal less than F, भाई इसका मतलब है ए एफ से बड़ा होगा, इसका मतलब है ए एफ से छोटा होगा। ए बराबर एफ ये भी सही नहीं होगा। A is greater than equal to F, हो सकता है ए एफ से बड़ा हो या बराबर हो, ये भी नहीं हो सकता। A is less than equal to F, A F से छोटा हो और इसके बराबर हो, ये भी नहीं हो सकता। तो फिर होगा क्या साहब? अब आप समझो, एक बात बताओ कि अगर ए और एफ की बात करें तो ए एफ से बड़ा हो सकता है, छोटा हो सकता है और बराबर हो सकता है। सिर्फ ये तीन ही कंडीशन हो सकती है इस दुनिया में। ए एफ से या तो बड़ा होगा या इससे छोटा होगा या इसके बराबर होगा। इन तीन कंडीशन के अलावा इस पूरी दुनिया में, इस ब्रह्मांड में, इस तीन के अलावा कोई सिचुएशन नहीं हो सकती। अगर मान लो ये तीनों ही सिचुएशन एक साथ आ जाए, एक साथ कैसे आ जाए? जैसे ये हमारा क्वेश्चन होता, ये हमारा कथन होता, स्टेटमेंट, और इसके साथ में जो हमारे कंक्लूजन होते हैं, कंक्लूजन जो होते हैं, निष्कर्ष जो होते हैं, वो निष्कर्ष अगर ये आ जाते, पहला निष्कर्ष तो ये आ जाता A is greater than equal to F, और दूसरा निष्कर्ष ये आ जाता A is less than equal to less than F. यहां से आप क्या समझे? यहां से आपके ये समझ में आई कि साहब अगर इसके हम टुकड़े करें तो इसका मतलब एक तरीके से देखा जाए तो यही है कि ए या तो बड़ा होगा एफ से या ए जो है वो एफ के बराबर होगा, और यहां देखा जाए तो A is less than F, यानी ए जो है वो एफ से छोटा होगा। अब एक बात बताओ, क्या तीनों चीजें आपको यहां नहीं दिख रही? आपको यह भी दिख रहा है कि ए जो है वो बड़ा होगा एफ से, आपको यह भी दिख रहा है ए बराबर होगा एफ के, और आपको यह भी दिख रहा है A is less than F, यानी कि ये इससे छोटा होगा। तो जब तीनों ही चीजें आ गई तो क्या एक बात बताओ, क्या इन दोनों में से कोई एक सही नहीं होगा? क्या दोनों में से कोई एक तो सही होगा? तो यहां आपकी लगती है आइदर और वाली सिचुएशन, यानी कि इन दोनों में से कोई ना कोई एक सही होगा, क्योंकि इसमें तीनों ही चिन्ह आ गए। तो यहां से हमने क्या सीखा? यहां से हमने ये सीखा कि नॉन स्टैंडर्ड सीरीज में नॉन स्टैंडर्ड सीरीज में यदि दो निष्कर्ष में, दो कंक्लूजन में तीनों चिन्ह आ जाएं, तीनों चिन्ह आ जाएं तो दोनों में से कोई एक सही होगा, कोई एक सही होगा। बस ये बात आपको ध्यान रखनी थी, ये बात सबसे इंपॉर्टेंट थी। अब मुझे लगता है स्टैंडर्ड से नॉन स्टैंडर्ड से सारे क्लियर हो चुके हैं। हम आगे इसके क्वेश्चंस करेंगे और क्वेश्चंस को जल्दी कैसे किया जाए वो चीजें देखेंगे। यहां से सिर्फ आपको ध्यान रखने वाली एक ही बात थी और वो ये है कि भाई अगर स्टैंडर्ड सीरीज आ जाए, स्टैंडर्ड सीरीज आ जाए और इधर नॉन स्टैंडर्ड सीरीज है, नॉन स्टैंडर्ड सीरीज जिसमें आंके वांके चिन्ह हो, स्टैंडर्ड सीरीज जिसमें चिन्ह जो है वो सारे एक ही तरफ हो, तो यहां सिर्फ एक चीज में अथवा वाली कंडीशन जो है वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है दोनों में ही। यहां अथवा कब होगा, जब एक चिन्ह आपको दिया हुआ है इसके दो टुकड़े कर देवे, यानी इसको ऐसे लिख दे, ये वाला चिन्ह दे दिया और इसके दो हिस्से करके लिख दे ऐसे और ऐसे, तब यहां अथवा लगेगा। यहां अथवा कब लगेगा, जब दो चीजों के बीच में, जैसे ए और बी है, इनके बीच में तीनों चिन्ह आ जावे, तीनों चिन्ह एक साथ तो आ नहीं सकते, दो कंक्लूजन में आएंगे बस। <clears throat> यहां जैसे ए और बी दिया हुआ है, लेकिन आपको दो कंक्लूजन में एक में तो दे दिया A is greater than B और एक में दे दिया ए इक्वल टू बी। यहां ए और बी इस तरीके से दिया हुआ है, आपको ऐसा दे दिया ए और बी और यहां दे दिया ए और बी, बस खत्म कहानी। ठीक है, तो अब इसके क्वेश्चंस कैसे कैसे होंगे ये हम नेक्स्ट क्लास में देखेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much.